दोस्तों, हाल ही में मैंने the queen Mary film देखा है, जिसे कई जगह the haunting of Queen Mary नाम से भी जाना जाता है, और इस फिल्म को Gary Shore डायरेक्ट किए हैं। आईएमडीबी पे फिल्म को मिले हैं 4.1 स्टार्स आउट ऑफ 10 और रॉटन टोमेटोज पे it's 67% fresh with an audience score of 55%। तो आज के वीडियो में हम फिल्म की कहानी को जानते हुए इसके एंडिंग को समझने की कोशिश करेंगे। अब वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये एक्सप्लेनेशन पसंद आती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। So now with that said, let's roll the intro. दोस्तों, इस फिल्म की कहानी दो टाइमलाइंस में है और ये अक्सर पास्ट और प्रेजेंट में स्विच करती रहती है, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि मैं आपको कम से कम कंफ्यूजिंग और शॉर्ट तरीके से सब समझा दूं। इसके लिए मैं कई इवेंट्स को आगे पीछे करके बताऊंगा। इनफैक्ट कुछ ऐसे भी इवेंट्स हैं जिनका कोई महत्व नहीं है तो उन्हें मैं हटा दूंगा ताकि कहानी जितनी हो सके उतनी लीनियर रहे। सो, कहानी 1938 में शुरू होती है, जहां हम समुद्र के बीचों बीच queen mary शिप को देख पाते हैं और इस शिप पे कई पैसेंजर्स हैं। आज हैलोवीन की रात है और सभी पैसेंजर्स डिनर टाइम पे खूब एंजॉय कर रहे हैं। यहाँ हम एक मास्क्ड आदमी से मिलते हैं जिसका नाम डेविड है और डेविड के साथ उसकी पत्नी ग्वेन है और उसकी बेटी जैकी भी थी। आज हैलोवीन नाइट डिनर के लिए इनकी बुकिंग शिप के थर्ड क्लास डाइनिंग में थी, लेकिन डेविड किसी और के नाम से as a war veteran pose करता है और फर्स्ट क्लास डाइनिंग रूम में एंट्री ले लेता है। इस डाइनिंग रूम के अंदर एक बड़ा फिल्म प्रोड्यूसर भी था और ऐसे में जैकी फिल्म प्रोड्यूसर से बात करना चाहती थी। क्यों? क्योंकि डेविड और उसकी फैमिली भी छोटे मोटे शोज वगैरह करते थे और डेविड की बेटी जैकी एक बहुत ही अच्छी डांसर थी। तो ऐसे में there is a chance कि वो फिल्म प्रोड्यूसर अपनी अगली फिल्म में जैकी को कास्ट कर ले। अब जैकी के माता पिता को भी यही मन था कि जैकी समहाउ कास्ट हो जाए, लेकिन जैकी का जाना, प्रोड्यूसर से डायरेक्ट बात करना, इस आइडिया को उसके माता पिता तुरंत नकार देते हैं। अब यहां से कहानी प्रेजेंट टाइम यानी 2023 के अराउंड आती है, जहां हम एनी और उसके बेटे लूकस से मिल पाते हैं। ये दोनों queen mary शिप को विजिट करने जा रहे हैं क्योंकि एन प्लान कर रही थी कि वो इस शिप के अराउंड स्टोरी बुक्स और वर्चुअल रियलिटी टूर जैसा कुछ क्रिएट करेगी। दरअसल ये शिप कई सालों पहले सेल करना बंद कर चुका है और अब ये एक म्यूजियम की तरह बन गया है जहां टूरिस्ट वगैरह लोग आते हैं और विजिट करते हैं। अब शिप को हमेशा के लिए बंद करने के पीछे कई कारण थे, लाइक शिप ओल्ड हो गई थी, देन काफी ज्यादा, इनफैक्ट सबसे ज्यादा सेल कर चुकी थी और पुराने टाइम पे इस शिप के ऊपर कुछ हादसे भी हुए थे। तो इन्हीं हादसों के कारण शिप काइंड ऑफ बदनाम भी हो गई थी। इससे रिलेटेड घोस्ट वगैरह की भी काफी स्टोरीज आने लग गई थी और ऐसे में ये एक म्यूजियम के रूप में बहुत ज्यादा अच्छा होगा जहां लोग आएंगे, ऐसी स्टोरी से इंट्रीग होके टूरिज्म बढ़ेगा, लेकिन चलने के लिए ठीक नहीं है। खैर, तो शिप पे पहुंच के एन अपने पति पैट्रिक से मिलती है और हम समझ पाते हैं कि एन और पैट्रिक अब साथ नहीं रहते। ऑल्दो पैट्रिक अभी भी एन के साथ आना चाहता है, But for some reason Ann इसके लिए रेडी नहीं है। यहाँ प्लान ये था कि एन शिप के ओनर्स को अपना आइडिया प्रेजेंट करेगी, मीनवाइल पैट्रिक और लूकस शिप की टूर करेंगे। तो टूर के वक्त गाइड इन्हें शिप की हॉरर स्टोरी सुना रहा था और तभी लूकस एकदम से पैट्रिक और टूर ग्रुप से अलग हो जाता है। यहाँ लूकस को एक लिफ्ट में कार्ड दिखता है जिसपे फॉर्चून लिखा था। ये कुछ टैरो कार्ड जैसा था और इस लिफ्ट में लूकस अपने आप बंद होकर शिप के लोअर डेस्क में पहुंच जाता है। वहां लूकस को एक बच्ची दिखती है और उस बच्ची का पीछा करते हुए लूकस एक पूल तक पहुंचता है। लूकस फोटोज ले रहा होता है जब एक बूट पहना आदमी उसे पूल में धक्का दे देता है। ऐसे में लूकस पूल के साइड में अपने कैमरा के बैंड से लटक जाता है, लेकिन तभी पानी के अंदर से वो बच्ची लूकस को नीचे खींच लेती है, जिससे लूकस डूबने लग जाता है। दूसरी तरफ हम एन को देखते हैं जो कि चार्ल्स बिटनर नामक इंसान से मिलती है, जो कि अपने आप को इस शिप का कैप्टन बताता है। बिटनर का कहना था कि वो शिप के ओनर मिस्टर टॉरेस को डायरेक्ट रिपोर्ट करता है और ऐसे में एन अपनी आइडियाज उसे बता सकती है। तो एन कहने लगती है कि कैसे वो इस शिप के अराउंड घोस्ट स्टोरीज लिखेंगी जो कि एंटरटेनिंग होगी, एंड then ship को स्कैन करके वीआर एक्सपीरियंस जैसा कुछ बनाएगी वगैरह वगैरह। इससे कई लोग इस शिप के हिस्ट्री वगैरह से जुड़ पाएंगे। लेकिन बिटनर एन के प्रस्ताव में ज्यादा इंटरेस्टेड नहीं था। इनफैक्ट वो एन को शिप का टूर देने लगता है। इस दौरान बिटनर एन को एक डायल टाइप का कुछ दिखाता है जो कि पुराने टाइम पे शिप की समुद्र में एग्जैक्ट लोकेशन बताता था। फिलहाल ये खराब हो चुका था, लेकिन एकदम से हम व्यूअर्स देखते हैं कि ये डायल सही से काम करने लग गया है। ये देखकर बिटनर शॉक में था और वो एन को वहीं छोड़ फौरन कहीं भागता है। खैर इसके बाद हम एन को पैट्रिक के साथ देख पाते हैं और इनके साथ लूकस भी था जो कि भीगा हुआ था। एन को पता चल गया था कि लूकस टूर के दौरान भटक गया और वो एक पूल में कहीं तो गिर गया था। एन इस हादसे का गुस्सा पैट्रिक पे निकाल रही थी और हम व्यूअर्स देख पाते हैं कि लूकस बहुत ही अजीब बिहेव कर रहा था। इसी के पैरेलल में हम बिटनर को भी देख पाते हैं जो कि एन को ढूंढ रहा था, लेकिन अब तक एन शिप से जा चुकी थी। इसलिए बिटनर कॉल पे फोन को इन्फॉर्म करता है कि उसके प्रोजेक्ट को रजामंदी मिल गई है और एन वीकेंड्स पे अपना काम शुरू कर सकती है। अब यहां से कहानी वापस 1938 में शिफ्ट होती है, जिस टाइम पे queen mary शिप समुद्र में सेल कर रही थी। हम जान पाते हैं कि शिप के बॉयलर रूम का टेम्परेचर काफी ज्यादा बढ़ गया है और इसे स्टेबल करने के लिए शिप को रोकना पड़ सकता है। लेकिन शिप का कैप्टन कहता है कि this is the fastest ship और हम इसे किसी भी हाल में नहीं रोकेंगे। बेसिकली उसके प्राइड वाली बात हो गई थी यहाँ। Meanwhile first class dining room में हम डेविड और उसकी फैमिली को देख पाते हैं, जहां जैकी को अब भी प्रोड्यूसर से मिलने का मन था, इसलिए वो अपनी मां ग्वेन से टैरो कार्ड निकलवाती है। बेसिकली वो कार्ड्स होते हैं ना जिन्हें चुन के अपने एक्शंस को लोग डिसाइड करते हैं, वो वाला एक बिलीफ होता है लोगों के मन में, टैरो कार्ड कहा जाता है, वैसा ही कुछ। और इस कार्ड में आता है फॉर्चून। बस फिर क्या था, जैकी प्रोड्यूसर के टेबल तक जाके उससे बात करने की कोशिश करती है, लेकिन प्रोड्यूसर जैकी पे ये कह के भड़क जाता है कि तुम्हें तमीज नहीं है क्या, लोगों को खाते वक्त डिस्टर्ब कर रही हो। अब प्रोड्यूसर का ऐसा बर्ताव देख के डेविड वहां जाके अजीब बिहेव करने लगता है और वो कह रहा था कि मेरी बेटी बहुत अच्छा डांस करती है, गिव हर ए चांस वगैरह वगैरह। मीनवाइल वहां के गार्ड को पता चल जाता है कि डेविड झूठ बोल के फर्स्ट क्लास में आया है और ऐसे में डेविड और ग्वेन को यहां से निकाल दिया जाता है। जाने से पहले डेविड अपना मास्क हटाता है जहां उसका फेस काफी डिसफिगर्ड था और हम समझ पाते हैं कि इसी वजह से डेविड हमेशा मास्क पहने रहता है। खैर, जैकी तो वहीं फर्स्ट क्लास में रह गई थी और वो एक फेमस डांसर के साथ वहां चल रहे सॉन्ग पे परफॉर्म करती है। जैकी वाकई बहुत बढ़िया नाचती है और प्रोड्यूसर इससे काफी इंप्रेस था। प्रोड्यूसर जैकी से कहता है कि मेरे बैड बिहेवियर के लिए सॉरी, जैसा मैंने तुम्हारे साथ पहले बर्ताव किया, लेकिन अब मैं तुम्हें स्टार बना दूंगा, तुम अपने पेरेंट्स से मुझे मिलवाओ, सब कुछ हम लोग क्लियर कट कर लेते हैं। अब इस सब के दौरान डेविड इस शिप के उसी पूल एरिया में पहुंच गया था जहां हम लूकस को गिरते देखे थे। डेविड पूल में पी करने लगता है और तभी बॉयलर रूम का प्रेशर इतना बढ़ जाता है कि इससे पाइप्स वगैरह फटने लगते हैं और इसी सब की वजह से शायद पूल में भी अजीब हलचल होती है। जहां बॉयलर रूम में एक सेलर स्टीम से बुरी तरह जल गया था, वहीं पूल में हुई हलचल के बाद डेविड का हाव भाव बिल्कुल बदल चुका था। वो पागलों की तरह अपने कमरे में जाता है और एक कुल्हाड़ी से ना सिर्फ अपनी बीवी ग्वेन को मारता है बल्कि वो कई और लोगों को भी मार देता है। इनफैक्ट आगे चल के शायद वो अपनी बेटी को भी मार दिया। Now coming to present again, Ann और पैट्रिक शिप पे अपना काम करने आते हैं, लेकिन बिटनर इन्हें देख के खुश नहीं था। क्यों? क्योंकि ये लोग अपने बेटे लूकस को लेके नहीं आए थे and for some reason Bittner इससे अपसेट था। यहाँ एन किसी तरह गिड़गिड़ाते हुए बिटनर को मनाती है और बिटनर फाइनली मान भी जाता है, ऑल्दो वो कहता है कि आप लोग नीचे के डेस्क पे नहीं जा सकते। तो इसके बाद एन और पैट्रिक को अपना कमरा मिलता है और यहाँ पैट्रिक देखता है कि एन को हाथ में बहुत ज्यादा चोट लगा हुआ था। एन यहाँ बताती है कि पिछली रात वो लूकस को घर के विंडो के बाहर लटका हुआ पाई और लूकस कह रहा था कि वो लूकस नहीं है, मेरे लिए वो क्यों नहीं आई, एंड then वो वापस शिप पे नहीं जाना चाहता था। जब एन लूकस को अंदर बुलाने लगी और उसकी तरफ आगे बढ़ी तो लूकस एन के हाथ पे ही विंडो की लिड नीचे कर दिया, जिससे एन को ये चोट आई है। खैर इसके बाद जब पैट्रिक कमरे से बाहर जाता है तो एन के फोन से एक अजीब भूतिया हाथ निकलती है और ये हाथ एन पे हमला भी कर देती है। एन किसी तरह इससे बचती है, लेकिन इस प्रोसेस में एन का खुद का हाथ भी चोटिल होता है। Now the surprising part was कि एन को यहाँ 1938 की कुछ झलकियां आती है, स्पेसिफिकली उस सीन की जब डेविड कई लोगों को मार दिया था। खैर इस सबको भुलाते हुए एन खुद को संभालती है और वो पैट्रिक के साथ शिप को एक्सप्लोर करने लगती है। इन्हें इस पूल एरिया का लोकेशन भी पता चल जाता है जिसमें लूकस गिरा था, ऑल्दो बिटनर इन्हें इतने लोअर डेक पे जाने से मना किया था। स्टिल पैट्रिक को नीचे एक्सप्लोर करने जाना था और ऐसे में वो वहां लगे एक तस्वीर को तोड़ के आगे जाने का रास्ता बनाता है। ये तस्वीर शिप के कैप्टन की थी, अभी वाले कैप्टन की नहीं बल्कि 1938 वाले कैप्टन की। और जैसे जैसे पैट्रिक इस तस्वीर को तोड़ता है हम 2023 वाले कैप्टन यानी बिटनर के मुंह से खून निकलते देखते हैं, एज if वही पैट्रिक के तस्वीर तोड़ने से हर्ट हो रहा हो। इसके बाद बिटनर इन्हें ढूंढने लगा था, वहीं एन और पैट्रिक उस एरिया में पहुंचते हैं जहां पूल था। वहां इन्हें लूकस का कैमरा भी मिलता है जिसमें लूकस कई तस्वीर खींचा था। बाय the way ये डिजिटल कैमरा नहीं था बल्कि रील वाला कैमरा था और पैट्रिक रील निकाल के अपने पास रख लेता है। तो पैट्रिक लाइडर स्कैनर वगैरह इसी जगह पे लगाता है और उसे यहाँ के स्ट्रक्चर में अजीब चीजें दिखती है। I mean वहां किसी एडल्ट को दीवार के अंदर चुनवाया गया था और स्ट्रक्चर से साफ जाहिर था कि ये काम शिप के बनते वक्त ही वर्कर्स द्वारा किया गया है। बेसिकली शिप के बनने के बाद ये रिसेंटली कभी नहीं हुआ था और ये फाउंडेशनल सैक्रिफाइस जैसा कुछ लग रहा था। अब यहां से कहानी वापस 1938 पे जाती है, जहां डेविड को तीन लोग मिलकर रिस्ट्रेन किए थे और डेविड के कत्लों की खबर शिप के कैप्टन तक को लग गई थी। शिप पे लोगों के बीच भगदड़ मच गई थी और कैप्टन सबको कंट्रोल करने की कोशिश में था। यहाँ कैप्टन इस शिप का एक बहुत ही अजीब राज अपने कलीग को बताता है। बेसिकली ये शिप क्लाइड बैंक शिपयार्ड द्वारा बनाया गया था और उस टाइम पैसों की बहुत ज्यादा दिक्कत चल रही थी। आलम यह था कि कंपनी का सारा पैसा इस शिप में लग गया था और अगर ये शिप सही से नहीं चलती तो सब कुछ डूब जाता। तो शिप के सक्सेस को गारंटी करने के लिए उस टाइम की गवर्नमेंट आई, देन उस टाइम के जो वर्कर्स थे वो सब मिलके काम किए। लेकिन वर्कर्स काम के अलावा एक RITUAL भी किए थे। तो इस RITUAL के तहत वो एक प्रिजनर को शिप के दीवार में चुनवा दिए और जितना ज्यादा उस प्रिजनर को कष्ट दिया जाएगा उतना ही उसकी स्पिरिट शिप से बॉन्ड कर जाएगी। प्रिजनर का नाम क्लार्की था और उसको बहुत कष्टदायक रूप से सैक्रिफाइस किया गया। ऐसा होने से शिप लंबे समय तक नहीं डूबेगा। इनफैक्ट शिप की स्ट्रक्चरल इंटेग्रिटी बढ़ जाएगी और शिप कई दिनों तक, सालों तक चलेगा। तो हाँ, क्लार्की वही प्रिजनर था जिसको दीवार के अंदर उस स्ट्रक्चर के साथ ही चुनवा दिया गया था। नाउ अभी क्योंकि बॉयलर रूम का प्रेशर बढ़ गया, उससे उस जगह पे इश्यूज या क्रैक्स आ गए जहां क्लार्की को चुनवाया गया था। अब वो जगह कौन सा था? वही पूल एरिया जहां डेविड पी कर रहा था और वहां हलचल हुई थी। इस हलचल के कारण क्लार्की की आत्मा काइंड ऑफ आजाद हो गई और वो डेविड के अंदर आके शिप से भागने की कोशिश कर रही है। भाग क्यों रही है? वेल, कोई भी इस तरह से रिस्ट्रेंट तो नहीं ही रहना चाहेगा। अब कैप्टन को किसी तरह क्लार्की के आत्मा को यानी डेविड को भागने से रोकना होगा, वरना ये पूरा शिप डूब जाएगा। क्योंकि आपको याद हो आत्मा से ही ये शिप बंधी हुई है, तो उसी कारण ये अफलोट रहती है हमेशा। नाउ डेविड आसपास सबको मारते हुए लाइफ बोट से भागने की कोशिश करता है और कैप्टन उसके पीछे भागता है। यहाँ कैप्टन को उसका कलीग रोकता है, लेकिन कैप्टन ना सिर्फ अपने कलीग को मार देता है बल्कि वो क्लार्की की आत्मा यानी डेविड को भी मार गिराता है। अब डेविड के शरीर के मरते क्लार्की की आत्मा वापस यहीं फंस गई है और इसके ठीक बाद शिप का इंजन एकदम से अपने आप ऑन हो जाता है। बेसिकली शिप एकदम प्रॉपर फंक्शन करने लगता है और क्यों वो तो आप लोग समझ ही गए होंगे, लेकिन कैप्टन को अपने किए का बहुत बुरा लग रहा था, इसीलिए कैप्टन एक कमरे में जाके खुद को ही मार लेता है। मीनवाइल प्रेजेंट टाइम में एन को लूकस शिप पे दिखती है और एन उसका पीछा करने लगती है। बीच में इन्हें बिटना मिलता है जो कि इन्हें रोकने की कोशिश करता है। हम समझ पाते हैं कि बिटना को इस शिप की सारी कहानी पता है और पैट्रिक यहाँ कैमरा का रील दिखा के बिटना को धमकाता है कि वो शिप की सारी सच्चाई पूरी दुनिया को बता देगा। ऐसे में बिटना पैट्रिक पे गोली चलाने लगता है और यहाँ भगदड़ मच जाती है। एन किसी तरह अब भी अपने बेटे की आत्मा के पीछे जाती है और उसे यहाँ गजब की बात पता चलती है। दरअसल जब लूकस पूल में गिरा था तब शायद वो मारा गया था, या फिर अगर नहीं भी मरा था स्टिल उसके शरीर में 1938 वाली जैकी की आत्मा चली आई है। जी हाँ दोस्तों, तभी लूकस अजीब बिहेव कर रहा था और जैकी इस शिप से बाहर निकल पाई लूकस के शरीर के माध्यम से। वहीं लूकस की आत्मा अब भी इस शिप पे ट्रैप्ड है। अब अगर आप कंफ्यूज हो रहे हैं तो मैं क्लैरिफाई कर दूं कि इस शिप का पूरा कॉन्सेप्ट यह है कि यहां जो मरता है उसकी आत्मा यहीं पे ट्रैप हो जाती है। यहां से बाहर निकलने का सिर्फ एक तरीका है और वो ये कि उस आत्मा को एक ह्यूमन बॉडी को, यानी दूसरी ह्यूमन की बॉडी को पोजेस करना होगा। और यही काम अगर आपको ध्यान हो तो क्लार्की कर रहा था 1938 में, जहां वो डेविड के बॉडी में घुस के शिप से भागने की कोशिश किया। अभी लूकस के थ्रू जैकी भाग निकली है, लेकिन लूकस यहां फंस गया है। लूकस अपनी मां से कहता है कि तुम भी हमेशा मेरे साथ यहीं रह सकती हो इस शिप पे, बस इसके लिए अपनी बॉडी ग्वेन को दे दो और पापा भी अपनी बॉडी डेविड की आत्मा को दे देंगे, इन्हें बाहर निकलना है। अब उस टाइम तो एन इसके लिए मना करती रहती है, लेकिन आगे के सीन्स बहुत डिफरेंट थे। बेसिकली सीन अगले दिन सुबह का आता है जहां बिटनर वापस नहा धो के अपने वेशभूषा में तैयार होता है। वहीं हम एन और पैट्रिक को भी देख पाते हैं, लेकिन ये दोनों एकदम अजीब बिहेव कर रहे थे। उन्हें देखकर क्लियर था कि उन्होंने लूकस की बात मान ली, यानी लूकस, एन और पैट्रिक की आत्मा अब इसी शिप पे हमेशा के लिए कैद हो गई है और उनके शरीर में ग्वेन और डेविड की आत्मा है जो कि यहां से निकल रहे हैं। हम पैट्रिक के शरीर में मौजूद डेविड को वो कैमरा रील भी फेंकते देखते हैं। अब जैसे ही एन और पैट्रिक बाहर निकलते हैं, पुलिस इन्हें घेर लेती है। क्यों? क्योंकि इनके ऊपर अपने बेटे लूकस को मारने का इल्जाम लग गया था। यहाँ हमें एन के नेबर का पीओवी बताया जाता है, जहां वो कल रात देखी थी कि लूकस खिड़की से लटका हुआ था और एन उसे गिरने से नहीं बचाई। इनफैक्ट वही खिड़की बंद की जिससे लूकस गिर के मारा गया। Now of course इस वक्त एन के अंदर ग्वेन की आत्मा है, जिसे पता लग गया कि उसकी बेटी जैकी, जो कि लूकस के शरीर में थी, वो मर चुकी है। इनफैक्ट देखा जाए तो एन जिसके अंदर ग्वेन है वो शिप से निकली, आजाद हुई, लेकिन अब तो वो जेल में जा रही है, यानी कि एक बार फिर वो फंस चुकी है। ऐसे में एन पुलिस कार के अंदर पागलों की तरह हंसती है, as if she has lost her mind. Same is the case with Patrick, जिसके शरीर में डेविड था, यानी उसका भी यही हसर होगा। वहीं बिटनर इन्हें शिप के ऊपर से गिरफ्तार होते हुए देखता है और वो बिना परवाह किए वापस शिप पे टूरिज्म चलाने लगता है। यहीं पे फिल्म की कहानी खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी फिल्म the queen Mary की कहानी, एंड I know कि आप लोगों के मन में थोड़ा कंफ्यूजन होगा। इस फिल्म में इतना पास्ट प्रेजेंट किया गया है कि कहानी कंफ्यूजिंग हो जाती है, लेकिन एक्चुअल में कहानी काफी सिंपल है। And you guys don't worry, मैं शॉर्ट समरी में सारी कंफ्यूजन भी आपकी क्लियर कर देता हूं। तो basically the queen Mary ship को बनाते वक्त इसके अंदर एक फाउंडेशनल RITUAL किया गया था, जिसके तहत एक क्लार्की नामक प्रिजनर को टॉर्चर करते हुए शिप के एक एरिया में चुनवा दिया गया। अब ये RITUAL क्यों किया गया? वेल, क्योंकि लोगों का मानना था कि इससे क्लार्की की आत्मा शिप से बॉन्ड कर जाएगी और फिर शिप कभी नहीं, यानी कि कम से कम बहुत लंबे समय तक नहीं डूबेगी। शिप में बहुत पैसा लगा था और इसके लिए शिप की लॉन्ग लाइफ होना बहुत इंपॉर्टेंट था, वरना वो कंपनी डूब जाती और देश का नाम भी खराब होता। नाउ 1938 में क्लार्की की आत्मा डेविड को पजेस करके यहां से भागना चाहती है, लेकिन कैप्टन ऐसा होने से रोक लेता है। इससे न सिर्फ क्लार्की की आत्मा वापस फंस जाती है, बल्कि डेविड, जैकी और ग्वेन की आत्मा भी इस शिप पे फंस जाती है। क्यों? क्योंकि इस शिप पे जो भी मरता है उसकी आत्मा यहीं फंस जाती है और निकलने का बस एक तरीका है, which is कि उन आत्माओं को एक ह्यूमन बॉडी पोजेस करके बाहर निकलना होगा उस बॉडी के थ्रू। तो प्रेजेंट टाइम में जैकी ऐसा ही करी, जहां वो लूकस के शरीर को पोजेस करके निकल गई वहीं लूकस की आत्मा शिप पे फंस गई। अब यहाँ कंफ्यूजन ये है कि जिस शरीर को ये आत्माएं पजेस करती हैं उस शरीर का मरना जरूरी है या नहीं मरना जरूरी है, ऐसे ही बस स्वैप कर लेते हैं, पता नहीं। एनीवेज, लूकस अपने पेरेंट्स को मनवा लिया कि वो लोग भी उसके साथ हमेशा के लिए शिप पे रह जाएं। अब रियल लाइफ में पैट्रिक और एन दोनों ही स्ट्रगल कर रहे थे और उन्हें अपने बेटे से बहुत प्यार था। इनफैक्ट देखा जाए तो उसके बेटे को भी थोड़ी ग्रोथ की कुछ प्रॉब्लम थी। तो आप देख सकते हैं कैसे रियल लाइफ इनके लिए काफी कठिन था। तो ये लोग इस डील को शायद ले लेते हैं जहां लूकस, पैट्रिक और एन की आत्मा हमेशा के लिए शिप पे ही फंस गई है, ऑल्दो वो लोग साथ और खुश रहेंगे, एटलीस्ट ऐसा वो लोग सोच रहे हैं। वहीं एन के शरीर में ग्वेन और पैट्रिक के शरीर में डेविड शिप से बाहर निकल पाता है। बट टू their shock उन्हें पता लगता है कि उनकी बेटी जैकी, जो कि लूकस के शरीर में थी, वो तो खिड़की से गिर के मर गई। मोस्टली उसे एन ही गिराई थी जब एन को पता लगा था कि उसका बेटा तो शिप पे है और बेटे के शरीर में कोई और है। वहीं ग्वेन और डेविड अपने नए शरीर में होते हुए भी अरेस्ट हो गए, यानी वो एक कैद से दूसरे कैद में जा रहे हैं। अब तो उनकी बेटी भी उनके साथ नहीं है। इसी गम से काइंड ऑफ पागल होकर एन हंसने लगती है क्योंकि ये एन के अंदर वाली ग्वेन का दुख था। रही बात बिटनर की, वेल अब तक आप समझ ही गए होंगे कि बिटनर के अंदर 1938 वाले कैप्टन की आत्मा थी। तभी बिटनर को सब पता था और कैप्टन की तस्वीर तोड़ने से बिटनर को चोट पहुंच रही थी। बिटनर के अंदर वाले कैप्टन के लिए तो ये शिप ही सब कुछ है and he was happy with his job there. तभी वो खुद को कैप्टन कहता है और उसे शिप के बारे में सब कुछ पता है। उसका काम है किसी और आत्मा को बाहर नहीं जाने देना, स्पेसिफिकली क्लार्क की आत्मा को। वैसे कुछ लोग मानते हैं कि बिटनर के अंदर क्लार्की की ही आत्मा है, but I don't believe it personally. इसको लेके भी कई थियरीज हैं, मैं उन्हें नहीं बता रहा, लेकिन अगर आपको भी ऐसा लगता है तो आप अपनी थियरीज कमेंट्स में जरूर बता दीजिएगा। सो now I hope कि आपके लिए फिल्म की कहानी एकदम क्लियर हो गई होगी। अब भी कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। मीनवाइल वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करें, साथ ही चैनल पर नए हैं तो हमें सब्सक्राइब भी कीजिएगा क्योंकि हम अपने चैनल पर ऐसी वीडियोज लाते रहते हैं। पीस।